आज का पहला सेंटेंस है, माँ इसे रोको। कोई कार्य हो रहा है उसको रोका जा रहा है, माँ इसे रोको, Mom stop it, stop it. तो मॉम रिप्लाई करती है कि मैं बहुत अनाड़ी हूँ। अनाड़ी को इंग्लिश में बोलते हैं clumsy, C L U M S Y, clumsy. I am so clumsy, I am so clumsy. क्या करना बंद करो, जैसे कोई गलती हो गई फिर हम बोलते हैं अरे क्या हो गया, ये क्या हुआ, तो उस सेंस में तो क्या करना बंद करो, stop doing what, stop doing what. मैंने गलती से चाय गिरा दी, मैंने गलती से चाय गिरा दी, I accidentally spilled tea. चाय का गिरना या पानी का गिरना, फैल जाना ग्लास में से, उसको बोलते हैं स्पिल्ड। तो I accidentally spilled tea. मुझे आपकी ड्रेस को लेकर वाकई बहुत दुख है क्योंकि ड्रेस पर चाय स्पिल हो गई थी। तो I am really sorry about your dress, I am really sorry about your dress. चलो विषय बदलते हैं, मतलब जिस टॉपिक पर वार्तालाप हो रही थी उसको बदलते हैं। तो let's change subject, चलो विषय बदलते हैं, let's change subject. बताओ तुम जीने के लिए क्या करते हो, जीने का मतलब अपना घर परिवार चलाने के लिए क्या करते हो। तो टेल मी, बताओ तुम अपना घर परिवार चलाने के लिए क्या करते हो। What do you do for a living, what do you do for a living. Next sentence है, दरअसल माँ आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि सिंडी कितनी अनोखी है। कि सिंडी एक लड़की का नाम है, विदेशों में कुछ इसी तरह के नाम होते हैं। तो दरअसल माँ, एक्चुअली मॉम, एक्चुअली मॉम आप विश्वास नहीं कर पाएंगी, you wouldn't believe, believe माने विश्वास करना, you wouldn't believe कि सिंडी कितनी अनोखी, अनोखी मतलब अमेजिंग, बहुत ही जिस पे आप विश्वास ना कर सकें, अमेजिंग। तो you wouldn't believe how amazing Cindy is, how amazing Cindy is. उसका अपना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म मतलब ऑनलाइन वो अपना कुछ बिजनेस चलाती है इंटरनेट के थ्रू। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, she has her online platform, she has her online platform. John अतिशयोक्ति कर रहा है, और जॉन लड़के का नाम है, जॉन अतिशयोक्ति कर रहा है मतलब कुछ ज़्यादा ही बोल रहा है। तो जॉन is exaggerating, exaggerating का अर्थ होता है अतिशयोक्ति करना, जो कार्य ना हो सके उस हिसाब से बोलना। तो जॉन is exaggerating.